नंबर दो सौ छिहत्तर, जो लोग उपयोगी शिक्षा, दीक्षा या साधन भजन के बिना ही मन को प्रथम से ही शून्य करने की चेष्टा करते हैं और सोचते हैं कि वे इस तरह मन को संपूर्णतः अवलंबनहीन करके निर्बीज समाधि रूप उच्च अवस्था की साधना कर रहे हैं, वे मन को अपने तमोगुण में ही उतार कर उसे जड़ और मूढ़ भावापन्न कर डालते हैं। उनका मस्तिष्क खोखला हो आता है। वे सूक्ष्म विषयों की धारणा करने में असमर्थ हो जाते हैं। नंबर दो सौ सतहत्तर, शिव संहिता के मतानुसार योग में सिद्धि लाभ करने का प्रथम लक्षण है, मैं निश्चय ही सफल होऊँगा, यह विश्वास। द्वितीय, श्रद्धापूर्वक साधन। तृतीय, गुरु पूजा। चतुर्थ, समता। पंचम, इंद्रिय निग्रह। षष्ठ है परिमित आहार। सप्तम, और कुछ नहीं। अर्थात साधक में यही कुछ लक्षण ठीक ठीक होने से सिद्धि निश्चित है। सभी मुमुक्षुओं के लिए यह प्रयोजन है। नंबर दो सौ अठहत्तर, मन को वश में करने जैसा कठिन काम संसार में और नहीं है। श्री रामचंद्र ने हनुमान से कहा था, चाहे सातों समुद्र कोई तैर कर सहज ही पार कर सके, समस्त वायु को शोषित कर ले ले सके, पहाड़ों को उठाकर अपनी ताकत का खेल दिखा सके, पर चंचल मन को वश में करना उसकी अपेक्षा भी कठिन है। परंतु इतना होने पर भी भयभीत होने का या निराश होने का कोई कारण नहीं है। वीर साधक असीम अध्यवसाय और दृढ़ संकल्प के साथ भगवान पर निर्भर होकर यदि प्राणपण से चेष्टा और साधना करे तो उनकी कृपा से असाध्य साधन कर सकता है। नंबर दो सौ उन्यासी, swami vivekananda ने अमेरिका से एक पत्र में स्वरचित एक श्लोक एवं गुरु भाइयों के निकट मठ में भेजा था। उसकी दो पंक्तियां इस प्रकार है। कूर्मस्तार कच्चवर्णम त्रिभुवन मुत्तपाटयामो बलात् किम भो न विजानस्यस्मान् रामकृष्ण दासा वयम। अर्थात हम तारों को चूर चूर कर डालेंगे, त्रिभुवन को बलपूर्वक उखाड़ डालेंगे। क्या तुम हमें जानते नहीं? हम श्री रामकृष्ण के जो दास हैं। यदि इस तरह का आत्मविश्वास और गुरु भक्ति हो तो असंभव भी संभव हो जा सकता है। उनका था, इसलिए वे विश्व विजयी हुए थे। ईसा मसीह ने भी कहा है, यदि तुम्हारे पास सरसों प्रमाण भी विश्वास हो और तुम इस पहाड़ को कहो कि यहाँ से हटकर वहाँ चला जा, तो वह निश्चय ही चला जाएगा। तुम्हारे लिए कुछ भी असंभव न रहेगा। सुना है हमारे श्री ठाकुर ने अपनी विविध प्रकार की आध्यात्मिक अनुभूतियों और ईश्वर दर्शन की बाद में परीक्षा करने के लिए माँ से कहा था, माँ, यदि मेरे ये सब सत्य हो तो यह बड़ा पत्थर तीन बार कूदे। कहते ही वैसा ही हुआ। यह सब क्या केवल मनगढ़ंत किस्सा कहानी है? नंबर 280 शरीर में षष्ठ चक्र, सुषुम्ना नाड़ी स्थित छह कमल क्या वास्तविक है? स्वामी जी से पूछने पर उन्होंने उत्तर दिया था, हमारे श्री प्रभु कहते थे कि योगियों द्वारा वर्णित कमल मनुष्य शरीर में दरअसल असल में स्थूल भाव से नहीं है, किंतु योग शक्ति के प्रभाव से वे पैदा होते हैं और उन्हें उनका अनुभव होता है। नंबर दो सौ इक्यासी, सत्य, रज और तम, इन गुणों के भेद से कर्म तीन तरह के होते हैं, शुभ या सत सात्विक, अशुभ या असत तामसिक और इन दोनों से मिश्रित राजसिक। अंतःकरण या सूक्ष्म शरीर में कर्मों के द्वारा जो दाग या छाप पड़ती है उसका नाम है संस्कार। उसे ही हम कर्म, तकदीर, धर्माधर्म, पाप पुण्य आदि कहते हैं। कारण के बिना कार्य नहीं होता। हमारी जो कुछ भी अच्छी या बुरी रुचि या प्रवृत्ति आदि है, सब ही पूर्व संचित संस्कारों की उत्तेजना मात्र है। उनमें से वे ही प्रकाशित या कार्यक्षम होते हैं जिनको अनुकूल वातावरण और परिस्थिति प्राप्त होती है। दूसरे संस्कार संचित बने रहते हैं, उपयुक्त योगायोग की प्रतीक्षा करते हैं।
और अवसर पाकर शुभाशुभ फल प्रसव करते हैं। हम कुछ भी क्यों न करें, सभी सत और असत से मिश्रित रहता है, इसलिए सुख दुख मिश्रित फल भोगना पड़ता है। जिसमें जिसका परिमाण ज़्यादा होता है उसको वही नाम दे देते हैं।